हेलो, आपका स्वागत है Naveen gk gs channel पे। तो आज का वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है। सभी छात्र फुल वीडियो वॉच कीजिए, क्योंकि फुल वीडियो वॉच नहीं करते हैं आप सभी और कहते हैं जो ये कब होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कब होगा, कैसे होगा, क्या क्या डॉक्यूमेंट लगेगा, ये सब चीज़ जो है पिछले वीडियो में बताया गया था जिनका एडमिशन हो गया है, ठीक है। तो उस वीडियो को जा कर के ज़रूर देख लीजिएगा, बोनाफाइड वगैरह जो है लगता है। और इस वीडियो को अंत तक देखिए जिससे कि आपको जानकारी मिले, ठीक है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले देखिए ऑफिशियल वेबसाइट पे जो है आज लिस्ट जारी होगा, ठीक है। आज नौ को जो है जारी होने वाला है, तो आज हो सकता है शाम तक या जो है कभी भी लिस्ट जारी हो सकता है। तो आप लोग कहाँ देख पाएंगे, तो यहाँ पर देख सकते हैं डाउनलोड सेक्शन जो दिया गया है, यहाँ पर हो सकता है आपको दिख जाए, या इस वेबसाइट पर जो है कहीं पर भी दिख सकता है, ठीक है। नहीं तो लेटेस्ट अपडेट में भी जो है दिख सकता है, डाउनलोड करने का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। और जो है कैसे चेक कीजिएगा, तो आप लोग को चलिए बताते हैं कैसे आप लोग को चेक करना है। तो देखिए गर्ल्स कैटेगरी के लिए जो है अलग से हो सकता है एक पीडीएफ प्रोवाइड कराया जाए, क्योंकि पिछले बार जो है अलग प्रोवाइड कराया गया था, ठीक है। और हो सकता है एक साथ भी प्रोवाइड कराया जाए। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं पिछले बार जो गर्ल्स का जो है दिया गया था, इस तरह से जो है देख सकते हैं यहाँ पर डब्ल्यू I T I सभी जगह का जो है एक लिस्ट अलग से दिया गया था। तो गर्ल्स लोग जो भी हैं वो भी चेक कर पाएंगे आराम से, जो है आप सभी देख लीजिएगा। यहाँ पर देखिए डेट एंड टाइम जो है और इंटरव्यू, तो इंटरव्यू कुछ नहीं होता है आप लोग का, जो है सिर्फ वहाँ पे प्रेजेंट होता है, सारा डॉक्यूमेंट आपका वेरीफाई किया जाता है, वही समझिए इंटरव्यू हो गया, ठीक है। कुछ पूछताछ नहीं किया जाता। आप लोग के दिमाग में चलता होगा जो इंटरव्यू का मतलब होता है कुछ सवाल जवाब होता है, तो ऐसा कुछ नहीं होता। आपका डॉक्यूमेंट जो है सब सही है, यही सब पूछा जाता है और कुछ नहीं पूछा जाता है, कुछ अलग से क्वेश्चन नहीं किया जाता है, ठीक है। तो ये हो गया। उसके बाद देखिए यहाँ पर जो है यूआर कैटेगरी में आपका रैंक शो होगा, ठीक है। तो आप सभी कैसे चेक करेंगे, तो देखिए एक एग्जांपल के तौर पे जो है हम चेक करके बता देते हैं आप सभी को। कोई भी एक रोल नंबर, जैसे यहाँ पर देख सकते हैं जो है पहले यूआर कैटेगरी का है, उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पर जो है कैटेगरी के अनुसार जो है, और यहाँ पर देख सकते हैं ये जो डेट मेंशन है, तो जो डेट आपको मेंशन होगा उसी डेट को जाना होगा। ये पिछले साल का पीडीएफ है, जिससे कि फॉर एग्जांपल आप लोग को जो है समझा रहे हैं, ठीक है। तो आप सभी जैसे देख सकते हैं यहाँ पर जो पहले यूआर कैटेगरी से जो है एडमिशन होगा, उसके बाद अगर सीट वैकेंट रहेगा तब जा कर के जो है आपको कैटेगरी में बुलाया जाएगा। तो देखिए कैसे चेक कीजिएगा, तो इस पर जो है आप एक पीडीएफ डाउनलोड कीजिएगा, तो इस पर जो है क्लिक करना होगा। क्लिक करने के बाद सपोज that एक जो है रोल नंबर यहाँ पर फिल करना होगा, ठीक है। तो कोई एक रोल नंबर जो है आपको यहाँ पर फिल करना होगा। तो जैसे एक रोल नंबर जो है कॉपी करने का प्रयास करते हैं या जो है टाइप कर दीजिएगा यहाँ पर। तो टाइप कैसे करना है, तो चलिए इस रोल नंबर को जो है हम लेते हैं। यहाँ पर जो है देख सकते हैं चौदह ट्रिपल जीरो चौदह, ठीक है। तो इसको हम सर्च करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे इस तरह से सर्च पे क्लिक कीजिएगा और सर्च पे क्लिक करने के बाद जो है आप अपना टाइप कीजिएगा चौदह ट्रिपल जीरो चौदह, ठीक है। ये हो जाने के बाद देखिए यहाँ पर जो है सर्च का ऑप्शन आ रहा होगा, तो सर्च करना है, ठीक है। ये जो है आ गया तो सर्च करना है। तो देखिए सर्च करेंगे तो कैसे शो होगा, ठीक है। तो देखिए शो कर गया, ठीक है। और एक जगह और कहाँ है तो देखिए यहाँ पर शो कर रहा है, ठीक है। तो देखिए दो जगह शो किया ना, यहाँ पर और फिर जो है वहाँ पर। तो देखिए कैसे चेक कीजिएगा, यहाँ देखिए सबसे पहले जो है इनका यूआर कैटेगरी में देख सकते हैं चौदह ट्रिपल जीरो चौदह इस तरह से। तो ये जो है यूआर कैटेगरी में सबसे पहले जो है बुलाया गया है, तो इसी दिन जाएंगे तो ज़्यादा बेनिफिट होगा कोई भी छात्र, ठीक है। यूआर कैटेगरी में देखिए, इसके बाद जो है अगर यूआर कैटेगरी में नहीं होता है, इस दिन हो जाएगा तो ज़्यादा बढ़िया रहेगा, अगर नहीं होगा तो देखिए यहाँ पर दूसरे दिन जो है एससी कैटेगरी में इनको बुलाया गया है, ठीक है। दूसरा दिन देखिए यहाँ पर जो है एससी कैटेगरी में बुलाया गया है और डेट यहाँ पर जो मेंशन होगा उसी डेट को प्रेजेंट होना होगा। उसके बाद देखिए तीसरा, तीसरा जो है इनको देखिए आरसीजी कोटा जो कि रिजर्व कोटा होता है गर्ल्स के लिए, तो इसमें भी जो है बुलाया गया है इनको। तो इनको तीन चांस मिला, ठीक है, इनको तीन चांस मिला, लेकिन बॉयज़ को जो है कितना चांस मिलेगा वो भी चलिए आगे बताएंगे। तो चलिए ये जो है गर्ल्स कैटेगरी के जो है कैंडिडेट समझ गए होंगे जो कैसे आप लोग को जो है जाना है। सबसे पहले अगर यूआर कैटेगरी में आएगा तो आंख बंद करके यूआर कैटेगरी में प्रेजेंट हो जाइएगा, बीसीसी बोर्ड पटना हवाई अड्डा के निकट, ठीक है। तो उसके बाद देखिए बॉयज़ लोग जो है कैसे करेंगे चेक, तो यहाँ पर देख सकते हैं जैसे ये हो गया पटना डिस्ट्रिक्ट का, और जो है सबसे पहले जो है आप लोग का डेट और रो मेंशन होगा, आपको सेम उसी अनुसार देख सकते हैं। टाइम यहाँ पर देख सकते हैं, डेट मेंशन होगा, टाइम यहाँ पर मेंशन है और आपका कैटेगरी यहाँ पर मेंशन होगा। तो उसी कैटेगरी अनुसार जो है आप लोग को प्रेजेंट होना होगा, ठीक है, सारा डॉक्यूमेंट लेकर के। और डॉक्यूमेंट की बात करें तो डॉक्यूमेंट पर ऑलरेडी वीडियो अपलोड है, उसको जा कर के देख लीजिएगा। और जिनका एडमिशन हो चुका है उनका बस एडमिशन जो है स्लिप लगेगा, जो कि आपको एक जो है अमाउंट रसीद होगा वो लगेगा, एक बोनाफाइड सर्टिफिकेट लगेगा और बोनाफाइड के अलावा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो हुआ था वो स्लिप लगेगा, ठीक है। तो ये तीन स्लिप लगेगा। और हो सकता है काफ़ी छात्र कमेंट कर रहे हैं जो सर हमारा जो है बोनाफाइड कॉलेज में नहीं मिल रहा है, तो कॉलेज के टीचर से संपर्क करके अगर नहीं मिल रहा है तो बोल दीजिएगा सर यही दोनों लेकर के जाएंगे तो हो जाएगा। तो अगर बोलते हैं हो जाएगा तो हो जाएगा, क्योंकि जो है वहीं का टीम रहता है और वही सब टीचर रहते हैं, क्योंकि जो है वहाँ डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन पटना में करते हैं, सेम जो है वही कॉलेज के टीचर रहते हैं, अगर कह रहे हैं तो वो कर लेंगे आराम से एडमिशन, कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। अगर बोनाफाइड मिल जाता है तो आपको आसानी होगा, जिससे कि कोई दिक्कत नहीं आएगा। और उसके अलावा एक जांच पर्ची आपको जो है भरना होगा, ठीक है, जिनका एडमिशन हो गया उनको, और जिनका एडमिशन नहीं हुआ है उनको सारा डॉक्यूमेंट और जांच पर्ची पार्ट ए पार्ट बी ये सब जो है फॉर्म फिलअप कर लीजिएगा, ठीक है। तो आप देखिए कैसे इसमें जो है चेक करेंगे। तो जैसे फॉर एग्जांपल इसमें भी जो है आप लोग को चेक करने का एक तरीका बताते हैं, ठीक है। इसमें जो है बॉयज़ को दो चांस मिलता है, गर्ल्स को तीन चांस, जो पहले बता चुके हैं आपको। तो सपोज that एक एग्जांपल उठाते हैं, जैसे यहाँ पर किसी कैंडिडेट का जो है यहाँ पर एक एग्जांपल देख लेते हैं। देखिए ये रोल नंबर उठाते हैं, ठीक है, जो है एक सौ दस ट्रिपल सिक्स जीरो, ठीक है। तो इसको जो है सर्च करेंगे कैसे, तो देखिए आप लोग के सामने जो है सर्च करेंगे, आप लोग देखिए कैसे इसको जो है सर्च करना है, ठीक है। एक सौ दस ट्रिपल जीरो सिक्स, इस तरह से देखिए यहाँ पर जो है पीडीएफ के ऊपर में सर्च करने का ऑप्शन आएगा, इस पर जो है आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक कीजिएगा, उसके बाद जो है आपको यहाँ पर सर्च करना है एक सौ दस ट्रिपल सिक्स जीरो, इस तरह से। उसके बाद जो है सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है, ठीक है। तो देखिए ये रोल नंबर कहाँ है, ऑलरेडी सर्च में आ जाएगा। देखिए यहाँ पर जो है एससी कैटेगरी में जो है एसटी कैटेगरी में आ चुका है फाइनली। तो इस तरह जो रोल नंबर शो करेगा, यहाँ पर जो डेट मेंशन होगा आप उस डेट में जाइएगा, ठीक है। और देख लेते हैं यहाँ पर जो है इनका और कहीं भी शो कर रहा है क्या, तो और कहीं जो है एक जगह और शो कर रहा है। तो ये किसमें शो कर रहा है, तो देखिए यहाँ पर जो है यूआर कैटेगरी में शो कर रहा था, अभी दिखाए थे तो एसटी में शो कर रहा था, अब जो है यूआर कैटेगरी में शो कर रहा है। तो इस तरह से जो है आप लोग वेरीफाई जो है कर लीजिएगा, दो जगह आपका शो करेगा। देखिए यहाँ पर जो है पहले जो है एसटी में शो कर रहा है, जो कि सोलह तारीख को बुलाया गया था, एक एग्जाम्पल समझ लीजिए। और जो है दूसरा कब शो कर रहा है, तो यहाँ पर देखिए यहाँ शो कर रहा है, और ये जो है यूआर कैटेगरी में शो कर रहा है। तो इनको जो है कब बुलाया गया था, तो तेरह तारीख को। तो पहले अगर इन ये तेरह तारीख को जाते हैं तो तेरह तारीख को जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन अगर हो जाता है तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि जो है उस समय सीट ज़्यादा वैकेंट रहता है। अगर तेरह तारीख को इनका जैसे नहीं हुआ तो अगले दिन जो है एसटी कोटा में जाएंगे। तो देखिए एसटी कोटा में जो है इतना ही सीट, मतलब इतना ही को बुलाया गया है, तो जो भी सीट रहेगा तो इनको मिल जाएगा। तो कोई ना कोई ट्रेड मिल ही जाता है अगर सीट वैकेंट है तो, नहीं तो वापस भी आना पड़ता है। तो ये जो है आप लोग ध्यान में रखिएगा, वहाँ से वापस भी आना पड़ता है, तो घबराइएगा नहीं, जाइएगा ज़रूर, ठीक है। जितना सीट होगा आपको सीट जो है डेली हम प्रोवाइड कराते रहेंगे।
वीडियो के माध्यम से और देख देख लीजिएगा जो कितना सीट आपके डिस्ट्रिक्ट में बच रहा है, उस अनुसार जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए पटना आइएगा। तो जो है जब लिस्ट जारी होगा तो आप लोग को जो है प्रोवाइड करा दिया जाएगा, आप लोग जो है देख लीजिएगा, ठीक है। इस लिस्ट को जो है डाउनलोड करके जो आपका रोल नंबर आया या नहीं आया ये सब चीज़ जो है उसके बाद जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए पटना आइएगा, उसमें जो है डेट मेंशन होगा, सब कुछ बता देंगे, ठीक है। शॉर्ट वीडियो के माध्यम से हो, शॉर्ट वीडियो लॉन्ग वीडियो तो प्रोवाइड करा ही देंगे, क्योंकि 12 तारीख से स्टार्ट है, उससे पहले जो है आप लोग को सभी जानकारी प्रोवाइड करा देंगे, उस अनुसार जो है अपना डॉक्यूमेंट जो है रेडी करके आइएगा, ठीक है। तो चलिए ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल पे पहली बार हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और इसको पढ़िएगा। जो कैंडिडेट का जो एडमिशन हो गया है उनका जो है बस इतना ही में जो है सब कुछ लिखा गया है। यहाँ पर देख सकते हैं वेरिफिकेशन स्लिप अथवा जो है जांच पर्ची का जो है प्रमाण पत्र और उसके बाद बोनाफाइड, ये तीन प्रमाण पत्र जो है आपको लगेगा। बोनाफाइड कोई कोई छात्र बोल रहे हैं नहीं मिल रहा है तो वो जो है कॉलेज से जा कर के संपर्क कीजिए, अगर बोलते हैं हो जाएगा तो आप जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आइएगा। ये जो है वेरिफिकेशन स्लिप लेकर के और जो है जमा रसीद जो है पेमेंट किए हैं वो रसीद लेकर के आ जाइएगा, तो हो सकता है वो एडमिशन हो जाएगा, ठीक है। और देखिए एक एक और चीज़ जो है स्पष्ट कर देते हैं आपको। देखिए यदि निर्धारित तिथि को जो है तिथियों के अवधि के बीच में ही उपलब्ध सीट भर जाती है तो सीट के भर जाने के बाद जो है निर्धारित काउंसलिंग स्थगित कर दी जाएगी, ठीक है। अभ्यर्थी को जो है वापस लौटना होगा। तो आप सभी का अगर सीट फुल हो जाएगा आपके कॉलेज में, आपके डिस्ट्रिक्ट में, तो आपको जो है वहाँ पर स्थगित किया जाएगा, तो आप लोग को सूचित कर दिया जाएगा, जो कि बीसीसी बोर्ड जो है सूचित कर देगा जो सीट फुल हो चुका है, तो उसके बाद जो आप लोग को वापस भी आना पड़ सकता है। तो इससे घबराइएगा नहीं, एक बार समझिएगा जो पटना घूमने जा रहे हैं, इसलिए पटना ज़रूर आइएगा, जिससे कि आप लोग को पता चल सके, ठीक है, डॉक्यूमेंट कैसे वेरिफिकेशन होता है। अगर हो गया एडमिशन तो अच्छी बात है, नहीं हुआ तो कोई बात नहीं, अगले साल जो है फिर से प्रयास कीजिएगा, फिर से एग्ज़ाम दीजिएगा, फिर से फॉर्म फिलअप कीजिएगा और अच्छे मार्क्स ला करके जो है ट्रेड अच्छा चॉइस करने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है। तो इसलिए जो है घबराइएगा नहीं। तो चलिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching this video.